हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। डेट है आज 22 अप्रैल 2023 और स्वागत है आपका Devbhoomi Education Uttarakhand में। शुरुआत करते हैं दिन की एक खूबसूरत मोटिवेशनल कोट के साथ। Success isn't overnight, it's when every day you get a little better than the day before, it all adds up. शुरू करते हैं आज के वीडियो में। आज है 22 अप्रैल 2023 और आज विश्व में वर्ल्ड Earth Day के रूप में मनाया जाता है 22 अप्रैल को। और इस साल विश्व अर्थ दिवस की जो थीम है इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट। कल सिविल सर्विस डे था, नेशनल सिविल सर्विस डे, जो भारत में 21 अप्रैल 2006 से ये मनाया जाता है। इसकी शुरुआत भारत में 21 अप्रैल 2006 से हुई थी और इस थी, इस वर्ष जो सिविल सर्विस डे मनाया जाएगा, मनाया गया, उसका विषय है, जो थीम है इस बार, विकसित भारत, नागरिकों को सशक्त करना और अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाना, इस वर्ष की नेशनल सिविल सर्विस डे की थीम है। सिविल सर्विस डे की हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने प्रशासनिक सेवा के प्रशिक्षुओं अधिकारियों को संबोधित किया और इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा सिविल सर्वेंट को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया की से रिफर किया गया। Steel frame of India refer He had referred to civil servant as a steel frame of India. The first such event took place on the 21 April 2006 विज्ञान भवन दो हज़ार, विज्ञान भवन न्यू दिल्ली में 2006 को कॉन्फ्रेंस हुई थी। उसी वर्ष 2006 से भारत में सिविल सर्विस डे की शुरुआत होती है। और इस दिन prime minister award for excellence in public administration, public administration में उत्कृष्ट कार्य के लिए प्राइम मिनिस्टर अवार्ड दिए जाते हैं नेशनल सिविल सर्विस डे के उपलक्ष्य पर। सिविल सर्विस डे की जो हिस्ट्री है, सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में civil servant, civil, civil servant were nominated by director of East India Company. East India Company के डायरेक्टर द्वारा इनकी नियुक्ति होती थी। और उन्नीस अठारह सौ पचपन में civil service commission conducted first competitive exam. सबसे पहले जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम हुआ था सिविल सर्विस एग्जाम में अठारह सौ पचपन में हुआ था। और अठारह सौ चौंसठ में सत्येंद्र नाथ टैगोर, ब्रदर और Rabindranath Tagore, become the first Indian to clear the examination in London. Satyendra Nath Tagore ये अठारह सौ चौंसठ में पहले <clears throat> सिविल फर्स्ट इंडियन, पहले भारतीय थे जिन्होंने सिविल सर्विस का एग्जाम क्लियर किया था। उन्नीस सौ बाईस में इंडियन सिविल सर्विस एग्जाम भारत में हुई। भारत में उन, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बाईस से हुई। और अठारह सौ तिरानवे में first competitive exam held in England and top ten candidates appointed as probationary assistant SP. उन्नीस सौ बीस में decision, <clears throat> decision taken to open service for Indian, भारतीयों के लिए जो सिविल सर्विस में सिविल सर्विस में भारतीय उन्नीस सौ बीस से यहाँ पे चुने गए। और उन्नीस सौ इक्कीस में साइमल्टेनियस एग्जाम इंग्लैंड और भारत में हुआ था। और अठारह सौ चौंसठ में इंपीरियल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश हुआ। और अठारह सौ सड़सठ में imperial forest service constituted from अठारह सौ सड़सठ अठारह सौ पचास officer for train in France and Germany. ये आईएफएस की सबसे पहले जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश हुआ अठारह सौ चौंसठ में, आईपीएस अठारह सौ तिरानवे में और आईएएस अठारह सौ चौवन में।
ये थी civil service, Indian civil service जो तीन मुख्यतः जो ऑल इंडिया सर्विसेज हैं आर्टिकल थ्री तीन सौ बारह के अंतर्गत I S, I P S और I F S, इसकी हिस्ट्री के बारे में। नेक्स्ट जो अपडेट है इक्कीस अप्रैल अठारह सौ पचानवे को, कल जो इक्कीस अप्रैल अठारह सौ पचानवे को था, उत्तराखंड के चंबा में गब्बर सिंह नेगी का जन्म हुआ था। इक्कीस अप्रैल अठारह सौ पचानवे इनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है इक्कीस अप्रैल को। और ये उनचालीसवें गढ़वाल राइफल की दूसरी बटालियन में राइफलमैन थे। ब्रिटेन के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार से विक्टोरिया क्रॉस से इनको सम्मानित किया गया। मार्च 1915 में फ्रांस के न्यू वे चैपल्स की लड़ाई में इन्होंने भाग लिया था वीर पहाड़ी गब्बर सिंह नेगी द्वारा। और 1971 में इनकी स्मृति में चंबा में गब्बर सिंह मेमोरियल, गब्बर सिंह नेगी मेमोरियल स्मारक की स्थापना हुई थी। तो फ्रेंड्स ये थे जो दिवस हमने जो डे इक्कीस अप्रैल और बाईस अप्रैल को डिस्कस किया उनके संबंध में। अब शुरू करते हैं उत्तराखंड की जो न्यूज़ है एग्जाम से जुड़ी हुई। दिव्यांगों के पद चिन्हित न होना बन गया भर्ती की मुहिम में रोड़ा, मुख्य सचिव नाराज, सभी विभागों को दिया एक हफ्ते का अल्टीमेटम। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के फरमान पर शासन ने खाली पदों को भरने के लिए जो प्रस्ताव अधियाचन मांगे थे वे विभागों की सुस्ती की वजह से अटक गई। दिव्यांग श्रेणी के पदों के चिन्हांकन में देरी के कारण प्रस्ताव तैयार करने का काम पूरा नहीं हो पाया। मुख्य सचिव एस एस संधू ने विभागों के इस सुस्त इस सुस्त रवैये पर ना, नाराजगी जाहिर की और उन्होंने विभागों को एक हफ्ते के भीतर चिन्हांकन कर अधियाचन प्रस्ताव भेजने के निर्देश दिए हैं। हजारों की संख्या में पद हैं खाली। प्रदेश के विभागों, निगमों, बोर्डों और स्वायत्त शासी संस्थाएं इकाइयों में हजारों की संख्या में पद खाली हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने नया वित्तीय वर्ष शुरू होने से पहले सभी विभागों में भरे जाने वाले जरूरी पदों के प्रस्ताव से समय से प्रस्ताव तैयार करने के, के निर्देश दिए हैं। देरी की वजह दिव्यांग श्रेणी के पदों के चिन्हांकन का काम समाज कल्याण विभाग करता है। दिव्यांगता की कुछ और श्रेणियां बनाने की वजह से चिन्हांकन प्रक्रिया नए सिरे से पूरी होनी है। नई व्यवस्था में यह काम कार्मिक विभाग के जिम्मे है। शासन स्तर से सभी विभागों से पदों के चिन्हांकन की प्रक्रिया समय पर पूरा कर आयोगों को भेजे जाने वाले पदों के प्रस्ताव बनाकर प्रेषित करने के निर्देश दिए थे। इसमें कई विभागों ने चिन्हांकन की प्रक्रिया में अपेक्षित तेजी नहीं दिखाई। तो फ्रेंड्स, जो दिव्यांगों के पद चिन्हित न होना न होने के कारण भर्ती में रुकावट आई है। नेक्स्ट अपडेट है, कर्मशाला अनुदेशक भर्ती पर सवालों को नकारा। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सत्रह अप्रैल को जारी कर्मशाला अनुदेशक के रिजल्ट पर बेरोजगारों के सवालों को साफ तौर पर नकार दिया है। बेरोजगार संघ के अध्यक्ष बॉबी कुमार ने कर्मशाला अनुदेशक रिजल्ट पर सवाल उठाते हुए कहा कि आंसर की में कुछ सवाल ऐसे हैं जिनके दो उत्तरों को मान्यता दी गई है, इससे मेरिट पर व्यापक असर पड़ा। उन्होंने चयनितों के नाम और पते सार्वजनिक नहीं करने पर सवाल उठाया। इस पर आयोग के अध्यक्ष जी एस मार्तोलिया ने कहा कि पूर्व में जारी आंसर की पर प्राप्त दावे आपत्तियों पर सुनवाई और एक्सपर्ट की राय के बाद ही फाइनल आंसर की और मेरिट लिस्ट जारी की गई। उन्होंने अन्य किसी गड़बड़ी के से साफ इनकार किया। मार्तोलिया ने कहा कि अभी नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है, इसलिए नियुक्ति की जब अंतिम सूची दी जाएगी तो चयनितों का नाम सार्वजनिक किया जाएगा। नाम और पता, नाम और पते के साथ ही जारी होगी नियुक्ति लिस्ट। आयोग उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सत्रह अप्रैल को जारी कर्मशाला अनुदेशक के रिजल्ट पर बेरोजगारों के सवालों को साफ तौर पर नकार दिया।
यूके ट्रिपल एसएससी ने कर्मशाला अनुदेशक भर्ती पर सवालों को नकारा और बेरोजगार संघ के अध्यक्ष को रिजल्ट पर उठाए सवाल। नाम और पते रिजल्ट के साथ ही जारी होगी नियुक्ति लिस्ट। नेक्स्ट अपडेट है, 22 अप्रैल को परीक्षा से वंचित अभ्यर्थी अन्य तिथियों पर दे सकेंगे परीक्षा। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने जेल बंदी रक्षा परीक्षा के तहत चल रही शारीरिक मापदंड दक्षता परीक्षा के दौरान शनिवार को ईद की वजह से परीक्षा से वंचित होने वाले उम्मीदवारों को राहत का तोहफा दिया है। आयोग ने कहा कि अगर अभ्यर्थी ईद उल फितर की वजह से परीक्षा में शामिल होने में असमर्थ है तो वह अन्य तिथियों पर परीक्षा दे सकते हैं। आयोग के सचिव जीएस रावत की ओर से जारी सूचना के मुताबिक कारागार विभाग में जेल बंदी रक्षक परीक्षा के तहत शारीरिक मापदंड व शारीरिक दक्षता परीक्षा सत्रह अप्रैल से गढ़वाल व कुमाऊं में छह केंद्रों पर हो रही है। बाईस अप्रैल को ईद उल फितर का पर्व है। ऐसे में अभ्यर्थी ईद होने के कारण आवंटित परीक्षा केंद्र पहुंचने में असमर्थ हैं। वह शारीरिक परीक्षा के लिए अलग अलग निर्धारित तिथियों पर परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। सूचना के मुताबिक एसडीआरएफ जौलीग्रांट देहरादून में 18 मई और 19 मई, चालीसवीं वाहिनी पीएससी रानीपुर हरिद्वार में 24 मई, 25 मई और आईआरबी द्वितीय झर्रा में 4 मई, 5 मई को परीक्षा दी जा सकती है। तो ये सत्रह अप्रैल से गढ़वाल और कुमाऊं के छह केंद्रों में जो परीक्षा हो रही है उसमें आप बाईस अप्रैल को जो वंचित अभ्यर्थी रह गए हैं वो परीक्षा पुनः अपनी फिजिकल परीक्षा दे सकते हैं। बंदी रक्षक के अभ्यर्थियों को आयोग ने दी दक्षता परीक्षा में छूट। बाईस अप्रैल को परीक्षा से वंचित अभ्यर्थी अन्य तिथि पर दे सकते हैं परीक्षा। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने जेल बंदी रक्षक परीक्षा के तहत चल रही शारीरिक मापदंड एवं दक्षता परीक्षा के दौरान शनिवार को ईद की वजह से परीक्षा से वंचित होने वाले उम्मीदवारों को राहत का तोहफा दिया है और साथ ही इसमें दक्षता परीक्षा में छूट भी दिया है। शारीरिक मापदंड परीक्षा में छूट इसमें दी गई है। नेक्स्ट अपडेट है, ऊखीमठ से रवाना हुई बाबा केदार की डोली। पंच केदार गद्दी स्थल ओंकारेश्वर मंदिर से बाबा केदार की चल उत्सव विग्रह डोली शुक्रवार को अपने धाम के लिए रवाना हुई। चल उत्सव विग्रह डोली अपने पहले रात्रि प्रवास के लिए विश्वनाथ मंदिर गुप्तकाशी पहुंची। दूसरे पड़ाव डोली फाटा में रात्रि निवास करेगी। अंतिम पड़ाव गौरीकुंड में विश्राम और 25 अप्रैल को सुबह दस बज के छः बज के दस मिनट पर कपाट खोले जाएंगे। केदारनाथ धाम के कपाट जो 25 अप्रैल को खोले जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बोला, सरकार कर्मचारी हमेशा सरकार के अधीन, हर लाभ का दावा गैर वाजिब, सरकारी कर्मी को ओवरटाइम नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में कहा कि यदि सेवा नियम में प्रावधान नहीं है तो सरकारी कर्मचारी फैक्ट्री एक्ट के तहत दोहरी ओवरटाइम भत्ते का दावा नहीं कर सकते हैं। जस्टिस वी सुब्रमण्यम और पंकज मित्तल की पीठ ने यह फैसला देते हुए मुंबई हाई कोर्ट का फैसला निरस्त कर दिया। साथ ही राज्य की उस अपील को स्वीकार किया कि जिसमें कहा गया कि कर्मचारी फैक्ट्री एक्ट के तहत ओवरटाइम के लाभ की मंजूरी पूरी तरह से अधिकृत है। कर्मचारी सरकारी कर्मचारी कई विशेष लाभों का आनंद लेता है। साप्ताहिक अवकाश धारा बावन के तहत सिविल पदों पर सिविल पदों पर हो, नहीं होने वाले कर्मचारी फैक्ट्री एक्ट धारा इक्यावन से संचालित होते हैं, जिन्हें निश्चित सीमाओं के अंदर साप्ताहिक घंटों में हफ्ते में छः दिन का काम करना पड़ता है। साप्ताहिक अवकाश धारा बावन के तहत दिया जाता है और रोजाना काम के लिए घंटे धारा चौंतीस में उल्लेखित है। फैक्ट्री एक्ट के कर्मियों का वेतन एक अवधि के बाद स्वतः संशोधित नहीं किया जा सकता, ऐसा जैसा कि सरकारी सेवा में वेतन आयोग होता है। कर्मचारियों की मांग सेवा नियमों पर आधारित नहीं। पीठ ने आगे कहा कि फैक्ट्री एक्ट के तहत उद्योगों में लगे कर्मियों के विपरीत सरकारी कर्मचारियों को हर समय अपने आप को सरकार की सेवा में लगाए रखना है और वे इसके लिए ओवरटाइम नहीं मांग सकते। ऐसे में याचिकाकर्ताओं को दोहरे ओवरटाइम की मांग करने की कोई गुंजाइश नहीं है। यहाँ सरकारी कर्मियों की मांग सेवा नियमों पर आधारित नहीं, बल्कि फैक्ट्री एक्ट की धारा 59 के तहत है। चूँकि सरकारी सेवा नियम ओवरटाइम का प्रावधान नहीं करते, इसलिए उनका दावा स्वीकार करने योग्य नहीं। तो फ्रेंड्स, ये था सरकारी कर्मचारी को ओवरटाइम नहीं दिया जा सकता है अंडर द फैक्ट्री एक्ट 1948। सरकारी व निजी सेवा का फर्क समझने में विफल। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि श्रम पंचायत और हाईकोर्ट यह समझने में विफल रहे हैं कि सरकारी और निजी सेवा में क्या फर्क है। अपील स्वीकार करते हुए कोर्ट ने कहा जो कर्मचारी रिटायर हो गए हैं या मृत हो गए हैं उनसे भुगतान कर दिए ओवरटाइम की रिकवरी नहीं की जाए। मामला security printing and minting corporation of India वित्त मंत्रालय के तहत कंपनी से संबंधित है। नेक्स्ट अपडेट है, लोक सेवक देखें सरकारी धन का दुरुपयोग नहीं करें सत्ताधारी मोदी। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने सोलहवें लोक सेवा दिवस सिविल सर्विसेज डे पर शुक्रवार को आईएएस अफसरों को संबोधित किया। उन्होंने प्रशासनिक अफसरों का आह्वान किया कि वे इस बात को जरूर देखें कि सत्ता में बैठे राजनीतिक दल सरकारी धन का इस्तेमाल देश के विकास में कर रहे हैं या नहीं, अपने दल के विस्तार में प्रयोग कर रहे हैं या फिर वोट बैंक बनाने के प्रयास में जुटे हैं या उसे लुटा रहे हैं। दिल्ली में लोक सेवा लोक सेवकों को संबोधित करते हुए मोदी ने उनसे राष्ट्र निर्माण में अपनी भूमिका को विस्तार देने का आग्रह करते हुए कहा कि उन्होंने ऐसा नहीं किया तो देश का धन लुट जाएगा, करदाताओं के पैसे बर्बाद हो जाएंगे, युवाओं के सपने चकनाचूर हो जाएंगे। सरदार पटेल लोक सेवकों को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहते थे। उनका उनकी अपेक्षाओं पर आपको खरा उतरना है। प्राइम मिनिस्टर ने प्रशासनिक अधिकारियों को कहा कि आप अपने हर फैसले से पहले कुछ सवालों के बारे में सोचें, जैसे कि सत्तासीन राजनीतिक दल सरकारी पैसे से अपना प्रचार कर रहा है या ईमानदारी से लोगों को जागरूकता कर रहा है, अपने कार्यकर्ताओं को विभिन्न संस्थाओं में नियुक्त कर रहा है या फिर सबको पारदर्शी रूप से नौकरी में लाने का अवसर दे रहा है। राजनीतिक दल नीतियों में कहीं इसलिए तो फेरबदल नहीं कर रहा है ताकि उनकी आकाओं की काली कमाई के लिए रास्ते बने। प्रधानमंत्री ने, ने अमृतकाल का भी उल्लेख किया है कि सरकार के कामकाज की बदौलत भारत आज बहुत ऊंची छलांग के लिए तैयार है, विश्व पटल पर विशिष्ट भूमिका में आया, इसमें लोक सेवकों का सहयोग महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि दो वर्ष दो हज़ार चौदह के मुकाबले आज देश में दस गुना ज़्यादा से रेल लाइनों का विद्युतीकरण हो चुका है, दोगुना रफ्तार से राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण हो रहा है, हवाई अड्डों की संख्या दुगनी हुई है और बंदरगाहों की भी दोगुनी तेजी से विकास हुआ है, जबकि पहले की सरकारी सरकारों के दौरान भ्रष्टाचार हावी रहा।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का टॉपिक है friends, Pakistan foreign minister Bilawal Bhutto to attend SCO meeting in India next month. जो भारत में शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग गोवा में इस साल नेक्स्ट मंथ होनी है मा, मार्च में, उसमें पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो वित्त मंत्री हैं बिलावल भुट्टो इसको अटेंड करेंगे। तो ये आर्टिकल है यहाँ पे प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का। Pakistan on Thursday announce the foreign minister Bilawal Bhutto Zardari would travel to India and may to attend the Shanghai Cooperation Organization meeting, a development that could provide opportunity to break the ice between the two neighbors. जो भारत और इंडिया के, जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच जो विवाद है उसको सुलझाने का कोशिश यहाँ पे की जाएगी। To break the ice, Bilawal Bhutto Zardari will be leading the Pakistan delegation to Shanghai Cooperation Organization Council of Foreign Ministers being held, जो 4 से 5 मई को 2023 को गोवा में आयोजित होनी है शंघाई कॉरपोरेशन की मीटिंग, उसमें पाकिस्तान के फॉरेन फॉरेन मिनिस्टर इसमें भाग लेंगे। Commitment to SCO. Our participation in the meeting reflect the Pakistan commitment to the SCO charter and processes and the importance that Pakistan accord to the region in its foreign policy priorities. Pakistani Foreign Minister Hina Rabbani Khar visited India in 2011. In May 2014, Pakistani Prime Minister Nawaz Sharif visited India, attended Prime Minister Narendra Modi swearing in ceremony. तो फ्रेंड्स ये था एससीओ ऑर्गेनाइजेशन की जो जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो बैठ मीटिंग होगी ये 4 से 5 मई 2023 को इंडिया में होगी और हम जिसमें पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो इसमें इसको अटेंड करेंगे। शंघाई कॉरपोरेशन के बारे में डिस्कस करते हैं। यह एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और इसकी स्थापना सबसे पहले ये 2001 में क्रिएटेड हुआ था, 2001 में बना था। SCO charter was sign in 2002 and enter into force, और जब ये अस्तित्व में आया था 2003 में। Prior to creation of the SCO in 2001, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan were member of the Shanghai Cooperation. Shanghai five, पहले ये शंघाई फाइव 1996 में शंघाई फाइव के नाम से ये जाना जाता था। और following the accession of Uzbekistan to organization in 2001 में उज्बेकिस्तान इसमें मेंबर बना और Shanghai five were renamed as SCO। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम के लिए। शंघाई कॉरपोरेशन का नाम कब एससीओ रखा गया? पहले ये शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था 1996 में। जब इसमें तजाकिस्तान देश मेंबर के तौर पर जुड़ा तो शंघाई फाइव का नाम रिनेम करके 2001 में इसको एससीओ का नाम दिया गया और इंडिया और पाकिस्तान इसमें इसके मेंबर 2017 में बने। तो टोटल इसमें कितने मेंबर है आपको कमेंट में बताना है। Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, India, Pakistan, ये इसके मेंबर स्टेट है।
तो फ्रेंड्स ये, ये थी, ये था महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट जो एक ट्राइब है यहाँ पे Hakki Pikki tribes. Hakki Pikki tribes ये कर्नाटका रीजन की मेन ट्राइब है। अभी हाल ही में जो सूडान में वायलेंट हुआ वहाँ पे ये ट्रा-, इस ट्राइब को सूडान से इंडिया में लाने की कोशिश की जा रही है। इस प्रकार से ये ट्राइब यहाँ पे न्यूज़ में आई। The Hakki Pikki is the tribe that lives in the several states in the west and south India near the forest area. Hakki Pikki literally means the bird hunter. ये कन्नड़ा के बर्ड हंटर होते हैं। Are the nomadic tribe of the hunter gatherers that once roam the forest of the country. तो हिक्की, हक्की पिक्की जो ट्राइब्स है ये कर्नाटका की है। तो फ्रेंड्स ये थे आज की जो न्यूज़ और करंट अफेयर के क्वेश्चन हमने जो डिस्कस करे। और लास्ट में जो मैंने कल आपको जो होमवर्क जो क्वेश्चन दिए थे उनके आंसर डिस्कस करेंगे। पहला है यूएनएफसीसी को उन्नीस सौ बयानबे में रियो अर्थ समिट में अपनाया गया था। यूएनएफसीसी ने पृथ्वी के वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों की सांद्रता को स्थिर करने के लिए कार्रवाई के लिए एक रूपरेखा तैयार की थी। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? इसमें जो आंसर है सी इसका राइट आंसर, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। तो U N F S, U N F C C United Nation Framework on Climate Change was adopted in 1992 at Rio D, Rio Earth Summit. उन्नीस सौ बयानवे में जो रियो अर्थ समिट हुई थी उसमें ये <clears throat> अडॉप्ट हुआ था UNFCCC. It mark the beginning of the international community first concerted effort to confront the problem of climate change का जो कंसेप्ट यहाँ पे डिस्कस हुआ था। Also known as the Rio Convention, UNFCCC establish a framework for action to stabilize the concentration of greenhouse gases in the earth earth atmosphere. Green house गैसों को स्टेबल करना इसका जो मुख्य एजेंडा है। और यूएनएफसीसी एंटर इनटू फोर्स, जो यूएनएफसीसी जो अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ चौवालीस में, उन्नीस सौ चौरानवे में ये अस्तित्व में आई थी। और टोटल इसमें 197 मेंबर हैं 2020 तक। इसमें 197 मेंबर ने इस यूएनएफसीसी को रेटिफाइड किया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था, Basel Convention, Rotterdam Convention, Stockholm Convention, कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे सही है? इसका राइट आंसर है option A, only two. Solution है इसका ओनली टू। जो सेकंड जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे, सेकंड स्टेटमेंट है रोटरडम कन्वेंशन, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में कुछ खतरनाक रसायन और कीटनाशकों के लिए पूर्व में सूचित और सहमति प्रक्रिया, ये रोटरडम कन्वेंशन में का हिस्सा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर जाएगा। Basel Convention and Stockholm Convention are multilateral environment agreement which share the common objective of protecting the human health and environment from the hazardous chemical. जो केमिकल वेस्ट और जो हजार्डस और केमिकल वेस्ट होता है उसमें रोटर Basel Basel and Rotterdam Convention. Basel Convention जो है यह है control of the trans boundary movement of the hazardous और waste and disposal was created to protect the people and environment. Rotterdam convention on prior inform consent procedure for hazardous chemical and pesticide and Stockholm convention है जो रिलेटेड है, ये persistent organic pollutant in global treaty to protect the human health and environment from highly dangerous and long lasting chemicals. तो ये थे दो क्वेश्चन जो हमने कल आपको होमवर्क दिए थे, उनके आंसर। आज के होमवर्क के क्वेश्चन है, पहला है, पहला डाटा सेंटर 2018 में हैदराबाद में शुरू किया गया था। पूर्वोत्तर क्षेत्र के पह-, के लिए पहला एनडीसी फरवरी 2021 में गुवाहाटी असम में रखा गया। तीसरा स्टेटमेंट है, भारत में प्राथमिक कुल कालोकेशन डेटा सेंटर क्षेत्र मुंबई में है। तो ये तीन स्टेटमेंट, कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है आपको कमेंट में बताना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, in which of the following continent same sex marriage allowed. अभी हाल ही में जो समलैंगिक विवाह का जो <clears throat> जिस पे सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में चल रही है उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है करंट अफेयर का। तो आपको बताना है किन देशों में, किस महाद्वीप में समलैंगिक विवाह की अनुमति है। ऑप्शन दिए गए 1 2 3, America, Europe, Africa, Asia. आपको इसका आंसर कमेंट बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है, which article of the constitution of India safeguard one's right to marry one marry the person of one choice. तो राइट टू मैरी का जो <clears throat> प्रावधान है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है, आपको इस कमेंट में इसका आंसर बताना है। ये क्वेश्चन 2019 सिविल सर्विस एग्जाम में पूछा गया था। उसकी हिंट है Navtej Singh Johar case and K S Puttaswamy case. Navtej Singh Johar case decriminalise homosexuality by reading down the section 377, धारा 377 को रेड डाउन किया गया था नवतेज सिंह बोहरा केस 2018 में, और आईपीसी का जो सेक्शन 377 उसको <clears throat> उसमें डिक्रिमिनलाइज किया गया होमोसेक्सुअलिटी को। और Supreme Court held that the community is entitled to benefit of the equal citizenship and equal protection of law. और जो दूसरा केस है के एस पुट्टास्वामी 2017 का केस है। Supreme Court ruled that the fundamental right to privacy including bodily autonomy and sexual orientation is intrinsic to life and liberty and thus integral to article 20। तो राइट टू प्राइवेसी जो आया था, right to privacy is a fundamental right, ये कहा गया था के एस पुट्टास्वामी केस 2017 का। तो इसी केस से रिलेटेड ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको इसका आंसर बताना है। Thanks for watching my video. जो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्द मिलते हैं नए वीडियो में। Good bye, take care.